दोस्तों mrfa टेंडर में पहले ही अमेरिका और फ्रांस के बीच भसड़ मची हुई है, लेकिन अब mrfa टेंडर में sweden अपने gripen E fighter jet को मैदान में उतारना चाहता है। एक बार पहले भी sweden ने अपने gripen NG fighter jet को मैदान में उतारा था। उस समय Gripen NG fighter jet technical trials में फेल हो गया था, लेकिन अब साब ग्रुप ये चाहता है कि gripen E fighter jet के फिर से टेक्निकल ट्रायल कराए जाएं। साथ में साब ग्रुप का यह भी कहना है कि तेजस मार्क टू और gripen E fighter jet का डेडली कॉम्बिनेशन होगा और अगर भारत हमारे से ये Fighter Jet खरीदता है तो हम भारत की एमका Fighter Jet को बनाने में भी मदद करेंगे। लेकिन अब सवाल ये उठता है कि क्या हमें ये sweden से Fighter Jet खरीदने चाहिए या नहीं? तो इस बात का जवाब है, हमें ये Fighter Jet बिल्कुल भी नहीं लेने चाहिए, क्योंकि gripen E fighter jet में ज्यादातर इक्विपमेंट अमेरिका में बने हुए लगे हुए हैं। सपोज कीजिए अमेरिका ने इन पार्ट्स को देने से मना कर दिया तो हमारे ये Fighter Jet युद्ध के समय।